हेलो गाइस, नमस्कार, आ, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से। तो देखिएगा आज सीईटी फर्स्ट शिफ्ट का पेपर हुआ है। थोड़ा सा मैं लेट हूँ वीडियो में, बट इंग्लिश और Computer Science के आंसर्स जो है वो आप लोगों के सामने मैं लेकर के आया हूँ। ठीक है, ध्यान से देखिएगा कैसे प्रश्न आए हैं और कैसे हम लोगों ने प्रीवियसली पढ़े हैं, और आगामी जिनकी शिफ्ट है वो उनको भी थोड़ा सा आइडिया हो जाएगा कि कंप्यूटर वाकई में बहुत ज़्यादा इजी आ गया, बहुत ज़्यादा अनएक्सपेक्टेड था कि इतना इजी तो नहीं आना चाहिए था, बट ठीक है, आ गया तो आ गया, अब अच्छी बात है। तो देखो भाई, पहला प्रश्न है आज के पेपर में, आ, कंप्यूटर की कौन सी पीढ़ी में आईसी का उपयोग जो है वो शुरू हुआ था। सीधी बात है, पहली में वैक्यूम ट्यूब, दूसरी में ट्रांजिस्टर, तीसरी, चौथी, पांचवी आईसी। ठीक है, तो कंप्यूटर की तीसरी पीढ़ी में जो है वो आईसी का प्रयोग स्टार्ट हुआ था। ठीक है, आईसी का प्रयोग स्टार्ट हुआ था। ठीक है, आईसी उन्नीस सौ उनसठ में बनाई गई थी जैक किल्बी और रॉबर्ट नोई के द्वारा। अगला प्रश्न आया है कि निम्नलिखित कंप्यूटर मेमोरी की इकाइयों को घटते हुए क्रम में लिखिए, यानी कि सबसे पहले बड़ी फिर उसके बाद में छोटी। तो हम लोग जब जनरली बात करते हैं तो हम लोग बात करते हैं बिट, फिर बात करते हैं निबल, फिर बात करते हैं बाइट, फिर बात करते हैं किलोबाइट, फिर मेगाबाइट, फिर गीगाबाइट, फिर टेराबाइट, फिर पेटाबाइट, फिर एक्साबाइट, फिर जेटाबाइट, फिर योटाबाइट, फिर ब्रोंटोबाइट और फिर गियोबाइट। ठीक है, हमारे पास में क्या है, देखो बिट, ये तो छोटे से बड़ा हो गया, ये देखो बिट जीबी अगेन छोटे से बड़ा, छोटे से बड़ा, एक ऑप्शन है एम बी के बी, देखो M B K B byte nibble, बस सी ऑप्शन आपका यहाँ पर चकाचक। क्लियर, क्वेश्चन का राइट आंसर आपका सी हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा है भाई कि ये जो है वो एक श्रृंखला है जिसे सीडेक पुणे द्वारा भारत में असेंबल किया गया है। ठीक है, कौन? परम। तो परम सुपर कंप्यूटर है और इसे सीडेक के द्वारा बताया जा, बनाया जाता है। मैंने कहा ना कि परम का कोई भी कंप्यूटर हो, परम का जो ठेकेदार है वो है सीडेक पुणे। ठीक है, अगला प्रश्न देखो, टेलीफोन उपकरण जो होता है उसमें कौन सा भाग है जो आवाज को एक्सेप्ट करता है और उस उसे विद्युत चुंबकीय तरंगों के रूप में कन्वर्ट करता है। ये जो माउथ पीस है, ये तो एक जनरल माइक हो गया। जो टेलीफोन होता है उसमें वहीं पर एक छोटा सा पीस लगाया हुआ रहता है जो हमारी आवाज़ को सुनकर के आगे भेजता है। ठीक है, तो यहाँ पर देखो डायलर में कुछ नहीं होता, रिसीवर उनके एंड पे है, केबल में कुछ नहीं होता, जो माउथ पीस होता है वहीं पर जो है इन्हें कन्वर्ट कर दिया जाता है। ठीक है, केबल का कुछ काम नहीं, केबल तो केवल एक जगह से दूसरी जगह सिग्नल को पहुंचाती है। निम्नलिखित में से कौन सा सोशल मीडिया नहीं है? देखो ब्रॉडबैंड तो टाइप ऑफ नेटवर्क हो गया, ब्लॉगिंग करना, ट्विटर, फेसबुक आपके हो जाएंगे, ए राइट आंसर है यहाँ पे। कंप्यूटर की कौन सी पीढ़ी में सर्किटरी और मैग्नेटिक ड्रम के लिए वैक्यूम ट्यूब का प्रयोग किया गया था? वैक्यूम ट्यूब देखते ही आंसर हो जाएगा पहली पीढ़ी आपका आंसर यहाँ पर हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद में देखते हैं भाई तारों का एक समूह। कंप्यूटर में कहा कि जब भी तारों की बात हो तो ऊपर नहीं देखना है, सीधा ही देखना है। कंप्यूटर में वायर्स का जो समूह होता है उसे हम लोग हमेशा क्या कहते हैं, बस। और आज भी बहुत सारे स्टूडेंट, इसमें भी देखो ये जो पेपर आया मेरे पास, इसमें डेटा केबल को टिक किया हुआ है। तो कंप्यूटर के तार केबल नहीं है, कंप्यूटर के तार बस है, बस, ठीक है। अब देखो निम्नलिखित में से कौन सा वेब ब्राउजर नहीं है? ओपेरा वेब ब्राउजर है, मोजिला फायरफॉक्स है, सफारी एप्पल का है, जीमेल जो है वो ईमेल की सेवा है, ईमेल का एक क्लाइंट है, ठीक है। आगे आ जाओ, राजस्थान के द्वारा शुरू की गई आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से संबंधित परियोजना नहीं, ऑडियो एनालिटिक्स है, राजस्व इंटेलिजेंस एनालिटिक्स है, राजबोट है। यूआईडी जो है वो आधार के लिए शुरू किया और वो भारत सरकार की, राजस्थान सरकार की नहीं है, ठीक है। अब देखो इंग्लिश आ गई है, कंप्यूटर तो इतना ही था। He was arrested without being given a reason, यानी कि बिना किसी कारण के पर, uh, जो है अरेस्टेड कर, अरेस्ट कर लेना, फॉर नो राइम और रीजन, बिना किसी कारण के गिरफ्तार कर लेना। अगला देखिएगा, for the given sentence choose the most appropriate answer. The language and style of a formal letter हमेशा पोलाइट होनी चाहिए और छोटी होनी चाहिए, है ना, हमेशा पोलाइट होनी चाहिए, है ना, नम्रता पूर्वक लिखा जाना चाहिए और छोटा संक्षिप्त, यूनिट चार पांच पन्ने लिख दिए, संक्षिप्त होना चाहिए, ठीक है। अगला प्रश्न है भाई असमर्थनीय, इसे बोलते हैं अनटेनेबल। एक्सेप्टेबल यानी स्वीकार्य, अनएक्सेप्टेबल अस्वीकार्य, और असमर्थनीय यानी कि अनटेनेबल। टेनेबल मतलब समर्थनीय, अनटेनेबल मानी असमर्थनीय। My sister baked a cake. देखो भाई जब भी आप लोग वॉइस में जाओ तो बेक्ड यानी कि we to, we to यानी कि वॉज प्लस वी थ्री, ठीक है। तो वॉज बेक्ड जो है एक ही जगह आंसर है, आपका आंसर ए हो जाएगा, ठीक है। My sister is in the Indian foreign service and can speak many languages. ऐसा व्यक्ति जो बहुत सारी लैंग्वेजेस बोल सकता है उसे पॉलीग्लॉट कहते हैं। पॉली एक रूट है जिसका मतलब होता है मेनी, बहुत सारी, पॉली यानी बहुत सारी। आगे आ जाओ भाई, she remarked that she dash annoyed with him. अब देखो अनॉयड पास्ट की बात, for his lack of sympathy for the victim, ठीक है। uh, जब पास्ट की बात कर रहे हैं तो वर्ब देखो फीलिंग, तो हमें आईएनजी सीधा नहीं ले सकते। Will feel annoyed with him for his lack of sympathy for the victim, she remarked, है ना, पास्ट की बात है, फील भी नहीं आएगा, ये आ जाएगा फेल्ट। चौहत्तर का डी। अब देखो डेपुटेशन सरकारी सेवा में होता है जिसे हम लोग प्रतिनियुक्ति कहते हैं ना। हम जब किसी दूसरे डिपार्टमेंट में जाते हैं ना तो वो डेपुटेशन कहलाता है ना, हमारा पेरेंट डिपार्टमेंट छोड़ के, जैसे शिक्षा विभाग का कोई कर्मचारी ना जो डीओआईटी में गया तो वो डेपुटेशन कहलाता है, ठीक है। मोस्ट अप्रोप्रिएट एंटोनियम, एंशिएंट यानी कि पुराना, मॉडर्न यानी कि नया, एंशिएंट यानी कि पुराना, मॉडर्न यानी कि नया, ठीक है।
डायरेक्ट इनडायरेक्ट अगेन देखो इज गोइंग यानी कि इसका हो, इसका हो जाएगा वॉज गोइंग, और वॉज गोइंग केवल एक ही जगह पर है, बाकी कहीं पर भी आंसर नहीं होगा, ठीक है। इज गोइंग को वॉज गोइंग कर देंगे। चलो please get me umbrella, a umbrella यानी कि एन आ जाएगा आर्टिकल यहां पर, ठीक है। फिर है देखो I reached the school dash gate close, ये होने से पहले यानी कि बिफोर, ये होने से पहले हम पहुंच चुके थे, ठीक है। स्कूल पहुंच गया था गेट बंद होने से पहले। अब देखो भाई मैच लिस्ट वन लिस्ट टू को जो है वो मैच करना, तो देखो भाई ऑनर जो है यहाँ पर, ऑनर का मतलब होता है एस्टीम, ठीक है। और यहाँ पर अगर हम लोग बात करते हैं अकम्प्लिश, अकम्प्लिश यानी कि होता है अचीव कर लेना, काम पूरा हो जाना। जेनरस का मतलब हो जाता है चैरिटेबल, और एक एब्सर्ड बच गया, एब्सर्ड का मतलब हो जाता है आप लोगों का रिडिक्यूलस, यानी कि ये हो जाएगा एक तीन दो चार एक दो तीन, ये देखो ये ए ऑप्शन हो जाएगा आप लोगों का यहाँ पर, ठीक है। उसके बाद में देखो आ, ये एक पैसेज के क्वेश्चंस हैं, है ना। पैसेज नहीं लिया मैंने, पैसेज आप लोगों ने पढ़ा ही होगा। आंसर क्या होगा, ये बोलता है कि स्ट्रेस कौन कॉज करता है, ठीक है। तो when you make changes in the demands you put on yourself, जब आपके ऊपर डिमांड ज़्यादा डाल दो तो स्ट्रेस होता है। फिर बोलता है कि how to tell if you are too stressed out, अगर आप स्ट्रेस से बाहर हो चुके हो तो you run short of time to do all you need to do, you feel full of energy and जोश। How to tell if you are too stressed out, तो इसका आंसर हो जाएगा you run short of time to do all you need to do, ठीक है। अगले दो सवाल पैसेज के हैं आपके ये वाले, which what is one of the appropriate way to manage stress, ठीक है। तो कैसे uh, उसे करे तो आपका काम और जो है ना उसे व्यवस्थित तरीके से करो, ठीक है। Most appropriate meaning of idiom to be on your toes, है ना, अपने uh, अपने uh, जो अंगूठों पे खड़े रहना, टोज, इसका मतलब कभी भी काम आ सकता है, हमेशा तैयार रहना चाहिए, be alert ready for anything. तो भाई ये पहली शिफ्ट के कंप्यूटर और इंग्लिश के क्वेश्चन जो है मैंने आप लोगों को करवा दिए, ठीक है। तो this is the best solution. Anyways मिलते हैं आज की सेकंड शिफ्ट जैसे ही फिनिश होगी छह बजे उसके बाद में। Clear, thank you so much, bye.